आज की कानी का मुख्य किर्दार एक साल का लड़का है जिसकी लाइफ में कहने को कुछ खास नहीं है अचानक एक की दिन में वो दो खुबसत लड़कियों से मिलता है जो से घर आने के लिए बेताब हो जाती है और कुछ ऐसा करते हैं जिसकी वज़े से उस लड़के को उने बिना कराई के किरायधार बनाना ही पड़ता है और उस दिन के बाद उसकी जिंदगी पूरी तरह से पलट जाती है ये कानी एक आम लड़की हाव रेन की जो हाली में अपनी पड़ाई पूरी करके नौकरी की तलाश में है रेन एक काफी दिलदार और नेक इंसान है जो नौफली ढून कर अपना घर बसाने की दौड़ बाग में रोजाना मैनत कर रहा है एक दिन रेन ठका हारा बेंच पर अराम कर रहा होता है तबी क्यूट दिखनेवा लड़की लियू लिली वहाँ आकर उसे जगा देती है और उससे एक पता पूछने लगती है लेकिन जिस गर की उसे तलाश है वो दिखने में रेन का गर की जैसा है उसने पूछा कि वो इस घर में क्यों जाना चाती है ति लिली ने बताया कि वो किराए के लिए काफी दिनों से एक घर डूण रही है और इस वक्त उसे और कोई पता पूछने के लिए नहीं मिला तबी रेन को याद आया कि उसको घर भी तो किराय के लिए खाली है ये तो इत्तिफाक की बात है कि लिली पता पूछने सिधे मकान मालिक तक पहुचाई असल में रेन का गर यहां से 20 किलोमेटर दूर है अलिली जो साउथ वाइट स्टोन रोड की जगे वाइट स्टोन डाउन टॉन में बटक रही है लिने रोते वे पुझा कि क्या उसे घर तक लिजा सकता है तो रेन राजी हो गया उसने बता दिया कि उस घर के मालिक से ही बात कर रही है वो बस मैं बैच कर घर की और चल दिये रास्ते में रेन ने लिली से पूछा किये क्या उसे किसी अंजान के साथ जाने में डर नहीं लगता कई वो किड्नैप हो गई तो क्या होगा तो लिली पहले तो डरने की अक्टिंग करने लगी पर उसने कहा कि रेन को देखकर कोई नहीं कह सकता कि वो किसी को गिड्नैप कर सकता है कुछी देर में दोनों अपने महले तक पहुँच जाते है वहां की गलिया काफी शांतर सुनसान है पर रेन ने कहा कि यहां सेक्योरिटी काफी अच्छी है इसलिए गबराने की कोई जूरत नहीं अचानक लिली के बैक का एक पईया तूट जाता है और वो और तो वो उसे गसीटने लगती है उसने ये भी कहा कि वो किसी चोर चके से नहीं डरती जब रेन ने उसकी मदद करने की कोशिश भी तो उससे वो बैक तक हिला भी नहीं पर लिली ने उससे आराम से उठा कर कंदे पर रख लिया रेन अचानक खुद को कमजूर मैसूस करने लगा जब वो गुनगुनाते हुए कुछ दूर तक चले तो एक तीज हवा का जोका आया और उसके कदमों की तरफतार और तीज हो गई रेन ने कहा कि यहाँ पास में ही एक जंगल है इसलिए यहाँ चमकादर कुछ ज़्यादा ही है पर लिली अचानक अजीब भीएव करने लगे और एक वुल्फ में बदल गई उसने रेन को दिवार के सारे सटा दिया रेन को समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करना चाती है उट डर के मारे कहने लगा कि वो एक सजजन आदमी है और इस तरह की अरकते उसे बिल्कुल पसंद नहीं पर लिली सिर्फ उसकी स्मेल को पहचानना चाती है उसने कहा कि वो उसे वहीं पर छोड़कर अपने घर चला जाए पर रहन की उससे कबला लड़की को सुनसान रास्ते में छोड़कर जाने की जाज़त नहीं देते तबी लिली को खून की स्मेल आये और उसने अपना रूप बदल लिया पिर एक फीमेल वेंपायर ने आकर उस पर हमला कर दिया और उनके बीच वहीं पर एक लड़ाई छड़ गई लिली ने उस एमपायर से जमीन पर लड़ने को कहा क्योंकि उसे असली फाइटर की तरह लड़ना चाहिए पर उस एमपायर ने उसकी एक ना सुनी और वो रहन को करीब जा पहुँची और उसे रहन के पास देख लिली उनने उसे बगा दिया रहन इन गटनाओ को देखकर थोड़ा सर्प्राइज है वो जानना चाहता है कि लिली है कौन पर लिली ने उसे कहा कि वो घर जाकर अराम करे और आज जो भीवा उसे बूल जाए इतना कहते ही वो अपना बैग उठाकर वाँसे चल देती है उसने कहा कि आज वो रात को किसी पुल के नीचे सोईगी तो रहन को उस पर तरस आ गया प्रिकि लिली ने उसकी जान बचाई है तो वो अकेला कैसे छोड़ दे बला थोड़ी देर चलने के बाद वो दोनों घर पहुंचते हैं जहां रहन उसे अपना लिविंग रूम और लिली को रहने के लिए कमरा दिखाता है लिली को अपना कमरा काफी पसंद आया रहन ने कहा कि अगर तुम कोई जरवत है तो मुझे याद करना सरवाज बंद करने से पहले लिली ने अचानक उसे रोका और कहने लगी कि उसे लाइब्रेरी में एलियन्स ने मिलने जाना है प्योंकि उसे उन्हें वाँ खाना काफी पसंद है और फिर वो सोने जली गई रेन की शकल देखने लायक है आगले दिन जब देन निकला तो लिली जोर जोर से चिलाने लगी प्योंकि उसने रेन को पाल तो बिल ले रोमी को देख लिया रेन ने बताये कि रॉली को टेबल और बैड पर रोल करना काफी शौक है इसलिए इसका नाम रोली है जिसके बाद लिली की नज़र टीवी पर पड़ी जिसे देखकर उसका मन सोयोट्स की जीवनी देखने के लिए हुआ पर कोशिश करने पर भी टीवी चालू नहीं हुआ और खिड़की खोलती कई सारे चमकादर उसके कमरे में गुज़ गई इसके अंदर से वही रात वाली वेंपायर निकली जो कहने लगी कि लिली का असली काम तो जंगल में चुवे पकड़ना है उसने इंसानों को पकड़ना कप सुरू कर दिया फिर वेंपायर के लिली से लड़ पड़ी कुछ देर बच्चू की तरह लड़ने के बाद रेंउने रोकनी की कोशिश करने लगा क्योंकि उसके घर का सारे समान बरबाद हो रहा है उसने का कि उन दोनों को इस नुकसान का दसगुना बरना होगा पर अंसिटा विवियन जो एक वेंपायर है कहने लगी कि वो तो उसे बचाना चाती है पर उसे बचाने के चक्तर में वो दोनों रेंग को ही नुकसान पचाने लगे जब लिली ने विवियन पर इलजाम लगाया तो उसका पीछा करते हुए वो रहन की घर तक पहुच गई पर विवियन तो दरसल घर डोनते हुए यहां आई है यह किसी इत्विफाक से कम तो नहीं रहन ने उन्हें शांत करवा कर उनके लिए खाना तयार किया जिसमें उसने विवियन का फेवरिट डग बलड टोफू दिया पर विवियन ने बताया कि मिलावट वाला खून पीट दर्ट कर सकता है तो उसने रहन के घर को पोटर से दिखाया क्योंकि उसके पास पैसो की थोड़ी कमी है इसलिए वो किसी सस्थी जगे रहना चाहती है क्योंकि अब उसे गुफा और सुरंग में अभी नई सोया जाता रहन ने कहा कि तुम यहां रह सकती हो पर लिली को इस बात से दिक्कत है क्योंकि वो दोनों के सार फिर मजबूर में ही रह रही है लिली चाहती कि वो अपने खून चूसने वाले दोस्तों के साथ रहे पर विवियन भी उसे एक बिल्ली का बच्चा कहकर उसका मजाक उड़ और फिर रौने का नाटक करने लगी उसने रहनकों मानाने की पूरी कोशिश की जिसके बाद हो मानी गया और कहने लगा कि तुमारे पास जब पैसे है तब दे देना पीवे ने कहा कि वो उसके लिए बदले में खाना बना देगी और जब उसका खाना निली ने चका तो उस पॉंचने में यह उसे दो गंटे लगने वाले है पर रेन जब एक बस लेकर वहाँ पॉंचने तो सामने गाओं होता है जहां किसी कंपनी का तो नाम निशान नहीं होता जो उसके ओपर देखने को का पर जब रहन ने आसमान के और देखा तो एक शांदार बिल्डिंग हवा म तो कम से कम वो रोम किसी ओफिस की तरह लगा जो स्पेस का एक बास्टर्ड ओफिस है। वहार रैवन 12345 ने उसका स्वागत किया जो खुद को उसका बॉस बताती है लेकिन उसकी हरकते देखकर रेन फर्श पर गिर पड़ा। पिर रैवन ने उसे बैठने के लिए कुर्सी देकर अपना नूडल्स का कप वोपन किया और खाना इंज़ाय करने लगी। रैवन ने डरते वे पूछा कि उसे तो यहां इंटर्वी के लिए बुलाया गया था पर यहां तो ऐसा कुछ इंतिजाम नहीं है। रैवन निका कि उसे इस पेस में चुना गया है जो युनिवर्स की सीलिंग अमपार से मानने ता प्राप्त है ताकि वो दुनिया के काबिल लोगों को डूण कर उनसे अपने काम करवा सके। अगर रैंज जाये तो उन्हें बगवान समझ सकता है उसे डर है कि कहीं वो स्वर्ग में तो नहीं रैवन ने बताया कि उसे असिस्टेंट इक्जेमाइनर के रूप में चुना गया है जिससे वो अलग-अलग डिस्ट्रिक में जाकर कुछ चातियों को दुनिया को नेस्ट करने से रोक सके और उलका पिंडो को पता लगा कर उन्हें खतम कर सके तरसा लिली और विवियन को उसका रियक्शन पता करने के लिए बेजा गया था जिस इम्तिहान में रिन खड़ा उतरा उसकी जौब के दो भाग होंगे जिसमें उसे पहले तो कुछ स्पेशल पेइंग उसके फिलाल में मिले किराइदार भी नहीं बचेंगे तो यह फैसला पर इन के हातों में ही है टेवन ने कैबिन में एक्स्प्लीन किया कि उसे सेलरी के साथ काफी सारे एक्स्ट्रा बोनस सी मिले है टेवन उससे इसी वक्त लीगल डॉक्यमेंट देने के लिए भी तैयार ह उसका पहला काम तो अभी के महमानों की देखबाल करना है रेन ने सभी कागजातों को ध्यान से पढ़ा जिसमें आने जाने का कर्चा और त्योहारों के लिए गिफ्ट्स की फैसिलिटी अलग से है चुकि एक सरकारी नौकरेसी भी ज़्यादा मुनाफिक का सौधा है बिल्कुल नहीं मिली हुई है विवियन ने तो दो बार चेक भी किया कि वो डीमन हंटर उनका पीछा तो नहीं कर रहे जब रेन ने पुछा तो उसने बताया कि डीमन हंटर आदे इंसानों की तरह होते हैं प्रादे मॉंस्टर्स की तरह है वो ठंडे खोन वाले खोनी होते हैं जो पहले तो इतने घातक नहीं हुआ करते थे पर अब उनका एक साथ आना इंसानों के लिए एक बड़ा खत्रा बन गया है लिन ने उन्हें सिर्फ टीवी पर देखा विवियन ने कहा कि लिली को शुक्र लंच पर जाएं और टीवी देखें क्योंकि सबका खाना तो वो ट्वैले सी खतम कर चुकी है जब रहनों कुछ टाइम अकेले में बिता रहा होता है तो वो अचानक एक जादूई जंगल में पहुंच जाता है उसे लगा कि यह सपना है जिससे वो बाहर नहीं आ पाता वो चिलाता है कि उसे अपने घर जाना और अपने मेमानों को ख्याल रखना है उस जगे काफे ठंड भी है और अचानक उसकी नजर पड़ी कुछ खतरनाक बीडियों पर जो ठीक उसके सामने कड़े हो गए और एक ने तो उस पर हमला भी कर दिया पर अचानक लीली ने उसे 20 चीजे हैं जिनने उसने कई सालों में कुछ महान लोगों से खट्टा किया है पर लिली ने उन सब को कचरा बताया विवियन को जब भी कोई वेंपायर कहता है तो वो खुद को हाई लेवल वेंपायर बिलाने को कहती है उसने अपनी एक उंगली को दात से काटा और अपना खून रेन के हाथ पर लगाया पर वो खून उसकी स्किन से एवपरेट होने लगा उससे लगा कि शायद एक इंसान के शरी की गर्मी की वज़े से ऐसा हो रहा है पर विवियन ने खड़े होकर कुछ मंतर फूक ने शुरू किये पर वो मंतर भूलने लगी उससे समझ नहीं आरा कि आकेर उसका ब्लड मैजिक रेन पर काम क्यों नहीं कर रहा उसने का कि शायद रहन इतना इंचलिजन नहीं है इसलिए फिर रहन ने उससे किराय के बार याद दिलाया तो रहन से वह माफी मांगने लगी रहन को लगा कि रहन से पूछना ही ठीक रहेगा जब उसने फ पर तभी वहार रहन गाडनर के कपड़ों में आदमकती है जिसके हाथ में एक बड़ी सी तलवार देखकर रहन थोड़ा डर जाता है रहन ने कहा कि वह इसी की मदद से पीड़ों की चटाई करने वाली है कुछ देर बाद दोनों आफिस में मिलते है जहार रहन उसे एक सुनकर रहन थोड़ा डर जाता है पर उसे चिंता करने की कोई जरूत नहीं क्योंकि एक तरेके से रहन अमर हो चुका है रहन ने कहा कि अगर वह मर भी जाये तो वह उसकी आत्मा को एक नए शरीर में फिक्स कर देगी रहन सरक जाते है कि वह इन निर्दई लोगों के बीच कहां से फसा जिने अपने employee की जान की भी परवा नहीं है पिर रहन ने उसे urgent task के बारे में पूछा जिसके लिए उसे यहां बुलाया गया है असल में रहन का दिमाग से यह बात निकली गई थी जिसके बाद रहन को एक रूम में लिजाती है जिसका नाम enhancement center है जा किसी भी आम इनसान को नई शक्तिया देकर उसका एक बैतर वर्जन तयार किया जाता है इसके लिए ग्रेन को कबर में बंद होना पड़ेगा जो देखने में भी काफी अजीव है पर रैवन ने उसे धक्का देकर अंदर बंद कर दिया आखिर वो उसे जिंदा दफन कैसे कर सकती है जो वॉक्स तीजी से गुमने लगा तो रैन डर के मारे चिलनाने लगा और अगली पलो एक दमाके के साथ कहीं गायव हो गया उसे देखकर रैवन भी थोड़ी हरान है कहीं उसने कोई गलत बटन तो नहीं दबा दिया जब रैन की आके खुली तो वो खुद को फिर से उसी सप इंकार कर दिया और कहा कि तुमने मुझे कहीं डोरेमॉन तो नहीं समझ रखा है डाटा टर्मिनल को रैन का अकडवंदाज कुछ रास नहीं आया वो चाहता है कि रैन उसकी इज़्जत करे उसने कहा कि रैन चाहे तो उसे टर्मिनेट बुलाख सकता है इस वक्त रैन एक प पालतुजानवर थोड़ी हूँ पर अचानक रैन ने एक आठ सुनी जैसे कोई उसके करीब आ रहा हो और तभी उसके सामने कुछ खूंकार बेडिया खड़े होते हैं जो खून की प्यासी नजरों से उसे टगूरने लगते हैं पर अच्छी बात ही है कि रैन का शरीर पर ए इंसानों के लिए नरक है वो बेडिया रैन के जुट को समझ गया और उससे अपने बच्चों का खाना बनाने को जिद करने लगा पर रैन की शिल से उसके बच्चे तो बूके ही रहेंगे और इस तूटे दांत के सांथ शिकार करना भी ना मुम्कीन है रैन ने उसके सामने शर्ट रखी कि अगर वो बेडिया उसे इंसानों की बस्तीतर ले जाता है तो रैन उसके लिए डेंटिस्स से बात करेगा और फिर वो दोनों सफर पर निकल पड़ते हैं बेडिया ने कहा कि इंसानों से डर लगता है क्योंकि वो काफी शातिर होते हैं और किसी भी जीव को पकड़ कर खा जाते हैं जब उसने रैन को बस्ती में छोड़ा तो रैन ने उसे अपनी जुबान रखने को वादा किया जब उसने कुछ घरों को चानना शुरू किया तो उससे कुछ खास नहीं मिला रहे ने टर्मिनल से रोशनी मारने के लिए का पर पर तभी कुछ अजी क्लीनर से जैसे प्यार सा हो गया है लिली ने पूछा कि तुमने इस वाइपर को गले से क्यों लगाया है आखिर ये चल क्या रहा है असल में विवियन ने लिली के लिए एक नया घर देखा है जो है एक छोटा सा डॉग हाउस पर लिली को उसकी गुस्ता की पसंद नहीं आ रही है रेन प्रटेक्टिव शील्ड से खुश तो है पर उसे कुछ और कूल गाजट्स सुपरमन जैसी स्टेंड चाहिए और सब के लिए उसे इंतजार करना होगा और अपना एक्स्पिरिंस बढ़ाना होगा रेन के पूछने पर रैवन बताती कि ये पहलेल वर्ड एक स् ना था क्योंकि उसकी जे में बेड़े का बाल अभी तक है जो वो दूसरी दुनिया से लाया है इसके बाद रैवन ने उसे बाहर दक्का देते हुए उससे असली काम दिया जिसके लिए उसे यूरोप जाना होगा जहां उसे नया साथी मिलेगा बाकी की सारी टीटेल रैव नेंटर बटाता है पर फिलाल दोनों लड़कियों के साथ अपनी पहली फाइट के मजे लेने में व्यस्त है पर लिली को अभी दी सिर्फ खाने के ही पड़ी है विवियन ने जब पूछा तो रैन ने का कि उसे नए साथी के बारे में कोई आइडिया नहीं है बस वो योख तो उसके बस की बात नहीं हाला कि रैवन की दी टिकेट्स भी एकोनॉमिक क्लास की ही है लिली बताते कि वो पहले एक बार जहाज का सफर कर चुकी है उसने कई साल पहले सिट्स ओन प्लेन पर लटक कर सफर किया था कुछ देर बाद वो तीनों इंगलैंड की जमीन पर होते हैं उसे तभी एक आइडिया आया कि ये कालासा की डॉगी कब काम आएगा पर उसे काम करवाने के लिए खाने का लालच देना पड़ेगा और हुटेल की चकाचौन देखकर विवियन पागलसी हो गई वो जगे उन दोनों के लिए किसी जन्नत से कम नहीं वो मिलाये मिस्तर और साई दावत के नशे में इतना चूर हो गई कि रेन के ऊपर अपनी फ्रस्टेशन निकान नहीं पड़ी नो क्योंकि यहां वो काम करने आये हैं रेन ने आगी का प्लैन जानने के लिए टर्मिनल को एक्टिवेट किया पर उसने भी सारी जिम्मेदारी रेन के कंदों पर तो इस वक्त सभी को लगी हुई है पर लिली के खानी की रफ्ता थोड़ी जादा है वीवियन ने तभी कहा कि उन्हें यहां से जल्द निकलना चाहिए क्योंकि उसने किसी डीमन एंटर की आर्ट को महसूस किया है तभी वहां एक नागॉंग आ जाता है और वो भी उनकी त खतरनाफ हो सकता है क्योंकि वहां गोस्ट के होने के कई सबूत है एक सबूत सुनका रेन की चिंता और भी ज़्यादा बड़े क्योंकि उसका अगला किरायदर अगर बूतों की बीच रहता है तो वह जरूर खतरनाक होगा वीवियन को पक्का शक है कि कि किसी होटेल में एक दीमनेंटर बताता है उसके सामने से बताने पर वीवियन को शक होने लगा कि दीमनेंटर खुद को अजनबियों के सामने कैसे एक्सपोस कर सकता है जरूर वो उने उल्लू बना रहा है उसे इग्नोर करके जैसी जाने लगी नागॉंग जल्दबाजी के चकर में गिरते गि वो चाता है क्यों ना जब उनकी मंजिल तक कर सफर वो सब साथ में करे जिस पर वीवियन ने हामी बर ली रहन ने उस जैसे इंसान ते थोड़ा समल करेना चाता है वीवियन को शके कई हागॉंग का निशाना उनका अगला साती तो नहीं हलाकि वो दिखने में तो बेवकू पर नजर रखे हुए है अगली सुबह ट्रेन में वीवियन निली पर चिला रही है क्योंकि उसकी वज़े से वो रात बर सो नहीं पाई उन दोनों को एक दूसरे को अपनाने में थोड़ा समय लगेगा जब रहन ने हागॉंग से बूत वाले वक्ति के बारे में पूछा त नहीं तबी यॉकफोर्ड की न्यूज में एक एंगस नाम की इंसान को दिखाया जाता है जो उस हाथसे का चस्मदीद गवा है एंगस कहने लगा कि उसने महल को तबाह होते देखा था और तबी इसे कुछ कवज पहने लोगों की आत्मा वाँ भटकती है रिपोर्टर की अ हैंगॉंग की भारी सूटकेस को ठाकर उपर रख देती है जिसमें उसके सभी हत्यार है लेकिन विवियन को उसकी बाते अब भी कुछ खाउकली रखती है क्योंकि किसी डीमन हंटर को इतने हत्यारों की जरत कभी नहीं पड़ती है पर थोड़ी कोशिश करने पर कुछ कमरो का इंतजाम हो जाएगा एंगॉस की सेतानी हशी के पीछे कुछ तो राज है कुछ तेर इंतजार के बाद एंगॉस ने दो कमरों के बंदबस्त करी दिया हुगा गॉंग ने रेन को अपने रूम में आने की जाज़त दे दी आखिर अब वो दोस्चों है लिली ने नींद म खुद को होटेल के ओनर के रूप में इंटर्ड्यूस किया पर हुयोंग ने उससे किले के बारे में कुछ और सवाल करना चाता है उसने एंगस से किले का एक मैप भी मागा पर असल में तो कोई मैप एक्जिस्टी नहीं करता प्योंकि यॉक्वर्ट का ये महल तो सालों साल पुराना है और काफी सालों से लोगों ने यहां आना भी बंद कर दिया था इस महल के बंजर होने से पहले इस पर मामला भी हुआ था और हजारों सैनिकों ने इसी महल की सुरंग में फुसकर अपना दम तोड़ा था जिसके बाद से उन सभी की आत्मा खजाने की रक्षा कर हाला कि उस खजाने तक पहुचने कर आस्ता अपने में नरक्य द्वार के समान है और खत्रों से बरा हुआ है इस हमले के पीछे राजा की बेटों के बीच हुआ मायुद्ध था जिसने यॉकफ़र्ट की पूरी जमिन को खून से निला दिया और आखिर में उन तीनों बायो कि आपस में कोई connection नहीं लगता क्योंकि सारे बूत पिसास तो सुरंग में बंध है अपर सभी घटनाय जमीन के उपर हुई थी इतना सुनकर रैन का दिमाग चकराने लगा क्योंकि नई किरायदार को डूनना असान तो बिलकुल नहीं होने वाला रैन ने होयां के खत्रों म मुझसे मच्छरों से नहीं बचा पाया रैन के बार-बार पूछने पर होयां ने कहा कि मेरी बैन बीमन हंटर नहीं है असल में उसकी सुरक्षा के लिए खुद बीमन हंटर बना था और वो जानता तक नहीं था कि अब उसकी बैन कहा है इतने में ही light चली जाती है और रैन दर के मारे चिनलाने लगता है फिर हम एंगुस को उनी अंजीब लोगों के साथ देखते जिने वो किराय के पिल्ले बना कर लाया है और सब को 200-200 रुपे देने वाला है उसकी सारी बातों को सायथ कोई सुन रहा है अचानक रेन के बिस्तर पर आकर कोई बैठ गया जो अब गाया हुए और उससे पहले कि उनके साथी को नुकसान पुचा है उन्हें उसे धेर दबुचना होगा वो लिली को फिर से नींद के नशे में पाते है जिससे उठाने के लिए उसे जमीन पर पटकना पड़ता है एंगुस सर उसके साथी सायथ किले की और बढ़ रहे ह जहां जाने से पहले वो उने कर्स्ट क्रॉस के बारे में चोकना करता है तो कि उसे दिखता है कि कोई अनोनी होने वाली है और साथी उन्हें आत्मा और पिशाचों से भी संबल कर रहना होगा पर ज़्यादा संबल कर रहने की जरुत होया अंको है जिसकी गले एक साप आप सकती है उसकी इनी हरकतों से उसका सर पत्थर उपर जा लगा फिर उन्हें एक सुरंग दिखी जहां पर काफी फिसलन है पर ये क्या लिली और वीवियन तो यहां भी शुरू हो गए वीवियन ने कुछ चमकादर दोस्तों से रास्ता पूचा जिसे निकाल कर वो अंदर की और आप पहुचे, पर वो वहाँ अकेले नहीं है, टर्मिनल ने हर बार की तरह इस वार भी मदद देने से इंकार कर दिया, लिली की तरह सो गया, कुछ देर आगे बढ़ने के बाद उन्हें एक रोशनी दिखी, जहां उन्होंने होयां को देखा, और उसकी स्किल्स देखकर विवियन मान गई कि वो एक असली डीमन अंटर है, पर वो एक बेफको भी किसे दिखाने के लिए करता है, कुछ थे ठकने के बाद उसकी नजर एक चर्च पर पड़ती है, और रेन जानता है कि ये वही मायुद्ध की शुरुवात हुई थी, तर्मिनल ने कहा कि तुम अग वो क्रॉस भी जिनकी मनुसरत की वज़े से कई लोगों की जान चली गए, जब विवियन ने धूल हटाई तो उसमें उन्हें कुछ पहे नहीं मिली, जिसे सुल जाने के बाद उनके सामने एक और नया रास्ता खुलता है, और टर्मिनल ने भी कहा कि नया साथी आसपासी है इसलिए वो तीनों बिन इंतजार के अंदर कूद गए, और उस खाली गुफा में आगे बढ़ते वे रेन ने अपने पालत टर्मिनल को रोशनी के लिए बुलाया, वैसे तो उसे पसंद नहीं कि कोई उसे सिर्फ एक तौर्च की तरह इस्तिमाल करे, जब उन्हें सामने के अपने जादू के करण अपना सर तुड़वा बैठेगा, काफी लंबा चलने के बावजूद रेन और दोनों लड़कियों ने अराम करने का सोचा, लिली तो अपना नास्ता भी साथ लाई है, जब विवियन ने कुछ खाने से इंकार कर दिया, तो लिली उसे बुड़्ड विवियन ने अपने जादों से सबको एक भूत की तरह गायब कर दिया, रेन को तो एंगस एक महान इंसान लगता है, पर विवियन को उस पर पूरा शक है क्योंकि इतनी राद गए, वो यहां क्या कर रहा था, उसे जरूर कुछ राज मालूम है, तब ही नीली उसे सामने से आकर डरा देती है, रेन ने सोचा कि क्यों ना भूत बनकर उसे मजे लिये जाएं, उस सब उसे डरा कर सवाल करने लगे, तो एंगस कहता है कि वो तो सिर्फ अपना बिजनस बचाने के लिए इस सब कर रहा है, और वो चंद पैसों के लिए अपनी जान खतरे में क्यों डाल की है, जहां बाहर की आत्माओं का आना वर्जित है, और अगर ऐसा हुआ तो सारे सैनिक जंदा हो जाएंगे, जैसी विविया ने से छोने की कोशिश की तो कुछ बहुत बुरा हुआ, उनकी तरफ तीरों की बारिश होने लगी, जिससे रेन ने अपनी शील्ड से रोका, कि लिली एक डॉगी की तरह उसका तेजी से पीछा करने लगी, पर एक गड़े में जागिरी, विवियन ने पूरी कोशिश करके उसे बचा ही लिया, वहीं हायोंग भी इस जगे पर पहुँचा जहां सीरों की बर्शा हो बिना बताय होती है, और उसने भी वही गंती करके और भी ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है, रेनिस मिशन को पूरा कर जल्दी गर लोटना चाता है, उन्हें लग रहा है कि एंगिस ने ही उनके साथी को कैद किया हुआ है, बस नया दोस्ट ज़्यादा खतरनाक ना हो, पता नहीं बिचारी विवियन को कब तक बिना ख अब रहन और उसके साथी की भी मुसीबते बढ़ने लगी, क्योंकि जो सैनिक सीन थे वो बाहर आने लगे, कुछ को तो लिली और विवियन ने अपनी शक्ती से समाल लिया, पर ये तो सिर्फ कुछी थे, उनकी तलवार पर लिली ने पढ़ा कि ये लोग मैजिक स्टोन की रक्षा करने वाले गार्जियन्स हैं, वो मैजिक स्टोन जिससे डीमन को बुलाया जा सकता है, और अगर वो किसी के हाथ लग गया तो भैंकर संकर्टान पड़ेगा, पर सैकडो सैनिकों ने उससे सील किया हुआ है, इसलिए उस तक पहुचना लगबग नाममकिन है, रहन पूछा कि स्टोन दिखता कैसा है, क्योंकि कुछ ऐसा ही ठीक उनके सर के उपर टंगा हुआ है, उनके साथ होयां को भी कुछ सक्तिशाली मैशूस होता है, रहन ने जब अपना सर पकड़ लिया तो टर्मिनल भी उसकी बतकिस्मिति को समझ गया, वो चाहता है कि टर्मिनल पर साय टर्मिनल उसकी मौत के बाद उसकी मदद करेगा, हायोंग ने उस जगे को अनब्लॉक करने के लिए नया स्पेल पड़ा, क्योंकि जब तक कोई सक्ती मजिक स्टोन पर नहीं पड़ेगी तो इसे तरह लटका रहेगा, लेकिन किसी बेवकूफ ने उसे इलाकर सारे गाट्स को नीन से जगा दिया, अब रेन के घर जाने के आसार भी कुछ कम होते जा रहे हैं, असल में बेवकूफ भी हायोंग की है, उसी के मामले की बज़े से उन तीनों की जान खतर में है, इतने पावफुल नाइट्स के बीच घिरे रेन ने हायोंग को उन पर अमला करत देखा, वो बार-बार खुद को डीमन अंटर सावित करने के लिए हमेशा कोई न कोई बेवकू भी कर बैठता है, हायोंग ने कहा कि किसी को चिंता करने की जरूरत नहीं, क्योंकि अब वो एक प्रफेशनल डीमन अंटर के साथ उनके सर पर है, फिर उसने अपने तीरों से पतर हायों की सर पर जा गिरा, इतने महीं विवेन अपने गातक हमले के लिए तयार हो जाता है, पर जैसी उसने अटैक किया, उसकी एनरजी को स्टोन ने खीच लिया और वो एक्टिवेट होने लगा, उस स्टोन से एक रे निकल कर सीधे स्पेस से टकराई और एक फर आदमा का हुआ, जिसमें सभी नाइट की आत्मदफन हो गई, पर अब एक नई मुसीबत उनके सामने है, जो एक है विशालका है फायर मॉंस्टर, उस मॉंस्टर ने हायों और रेन को अपनी मुठी में बरा और उन्हें ठठा कर ले जाने लगा, और साथी विवेन भी उसक शरीन लाल एनरजी से बढ़ जाता है, और साथी आसमान में भी एक लाल चान दिखाई पड़ता है, इसे देखकर लिली बेवोश हो गई, विवेन जैसे उस पर हमला करने वाली थी तो वो मॉंस्टर रेन को अपना मालिक बताने लगा, इसे सुनकर टर्मिनल बाहर आकर बत उसने उसे हाथ भी मिलाया और उसे नया नाम दिया जो है बिग गाई, आखिरा वो सब दोस्त जो है, इनने जैसे ही कहा कि उसने नाइट्स को ठिकाने लगाना होगा, तो तब ही डीमन ने एक ये शारे में उसे किले को हमेशा गले तबाह कर दिया, टर्मिनल ने कहा कि नया मिटियोर अक्टिवेट करने लगा, और रेन की रिक्वेस्ट पर उसने अपने इंसानी रूप धारंड किया, आलाकि उस रूप में भी वो एक मॉंस्टरी दिखता है, उसका नम वाईजैक है, अगले दिन जब रेवन रेन से नए साथी के बारे में पूछ तो रेन बताते कि वाईजैक ने सुबह पर्स गुम होने के पर भी मिटियोर निकाल लिया था, आखिर हर मुसीबत के लिए उसके पास एक मिटियोर क्यों है, वाईजैक को स्वे सॉस काफी पसंद है, जब वो स्पेस में राता था तो वो चावल में सॉस नहीं, बलकि सॉस में चावल डाल जाता है, पर बत किसमतों से उसको अपनों नहीं उसे बिजनस में दोका दिया, और उसकी जान लेने तक लिए उसे मारा गया, बर जैसे तैसे उसने अपनी जान बचाई, लगता है वाईजैक को रें को बिल्ले से खास लगा वोने लगा है, वाईजैक ने का कि अब उसके जाना होगा यूकि उसे रेन को किराय भी तो दिना है और इसी बीच लेली ने विवियन को पैसो को लेकर ताना मार दिया वो दोलो कुटे बिल्यों की तरह आपस में लड़ने लगी पर वाई जैक उन्हें समझाने की कोशिश करता रहा रेवन चाहते कि रेन अपनी सभी किरा पैसे बाइदारों की बराबर खैतेदारी करें और उनका खात ध्यान रखें पर घर की हालत देखकर उस विलाल अपना ध्यान रखने की जरुरत है शाम डलते डलते विवियन ने अपने कमरे शीजे की चमकार डाले रेन ने विवियन को सफाई के दोरान एक कागच का टुक हाई का रेन की जिन्दगी में होने का एक इत्फाक नहीं हो सकता विवियन ने उस पर पढ़ा शक्ती का स्त्रोथ जो एक बार फिर दर्वाजा खोलेगा पर कागच के टुकड़े को नहीं पढ़ पा रही पर ये तो पक्काय कि वो दोनों ही लेक एक ही किताब के हैं पर को देखा जो काफी प्यारा गा रही थी पर जब उसने लड़की को पास भुला का पैसे देने का इसारा कर दिया तो रेन उसे इग्नोर करके पतली गली से निकान लिया रेवन आफिस में उसे नए किरायदार के बारे में समझाती है इसे लाने के लिए रेन को अंतरिक्ष म की जलक दिखाती है जहां से उसे लोकेशन पर जाने के लिए स्पेश्चिप मिलेगी पर क्यूपर तक वो उसे टेलिपोर्ट करने वाली है लेकिन उससे अगले उसके जादू के कुछ ड्रॉबैक्स है क्योंकि वो प्लैनेट ओशन से गीरा हुआ है इसलिए रेन को अपने विवियन उसे देखती पचानगे कि वो ये भी एक आउटकास्ट है उसने का कि वो एक सिरेन है जिससे समझाने के लिए टीचर विवियन बौर्ड पर आती है और कैते कि सिरेन अकसर गहरे समंदरों में पाई जाती है और उन्हें जमीन पर काफी कम देखा जाता है सभी सिर की लड़ाय की वज़े से अब रेन को आदत हो चुकी है अपर कम से कम वो बोर तो नहीं होता लंच के बाद रेन ने सभी को ने मिशन के बारे में बता है जिसके लिए उसे स्पेस चेंटर पर जाना पड़ेगा वो भी कुछ 800 लाइट सी यह दूर्स पर अपने साथ रेन उसको कानों की शमता कुछ ज़्यादा ही सेंसेटिव है तब रेन उससे पूसा कि तुमने ट्रैवलर बनने की क्यों सोचा पर वीवर कहते है कि वो तो एक ठीकरेट है फिर वो सोने के लिए चली गई अगली सुबह सब कुएपर में जाने के लिए तयायार है और कुछी दे की ने जवाब दिया कि कुएपर का एटमॉसफेर एड मॉडिफाइड है जो कि ज़्यादतर दुनिया के लोगों के अनुकूल है रेन जब गाइड से पूछता है कि यहाँ इतनी शान्ति क्यों है तो गाइड ने का कि ज़्यादतर ट्रैवलर्स यहां से जा चुके हैं ले सिधा कहने लगा पर वैजे कहता है कि कम से कम वो अपनी तरफ से पूरी कोशिस तो कर रही है और इसी के साथ उन्हें एक पाइलेट भी दिया गया जो दिखने में काफी एकसाइटिड है और दो मिलियन किलोमेटर का सफर 24 गंट में करवाने के लिए तैयार है उनका स्पेस स्पेसक्राफ बस लॉंच होने वाला है वही निली और वीविवेन घर पर उन्हें याद करके बोर हो रहे है निली अभी भी एन के पास जाना चाती है उसने विवियन की पंकों की बुराई की क्योंकि वो उसे रेन के पास नहीं लिजा सकती विवेन ने घुस्से में का कि उसे खाना नहीं देने वाली इसे सुनकर उनकी बैस फिर से शुरू हो जाती है और यह रहने अपने दोस्तों के पॉकर खेलने में बिजी है रहने जब बाहर देखा तो वो कहने लगा कि इतनी स्पीड होने के बाउजिद उन्हें पता क्यों नहीं लग रहा तो वाई जैक ब पता है कि उन्हें जल्दी छोटी शिप लेकर यहां से निकलना होगा और रहन की टीम तेजी से सिपकी और दोडी जैसी रहन ने टर्मिनल को फिक्स किया तो उसने का कि स्पेस क्राफ की स्पीड इतनी है कि हैच टोर की खोलना मुश्किल है जिसकी वजह से वो बाहर नहीं जा सकते पर दरवाजा खोलने की जिम्मेदारी वाई जैक ने ली उसकी 10 किलो की बाजो ने गेट को चुकना चूर कर डाला और वाई जैक अपनी असली रूप में आ गया पर उनकी शिप की स्पीड इतनी तेज होती कि प्रोपेलर खराब हो जाता है और वो सब तेजी से न क्रीम डामेंशन ने बेज दिया गया है पर चिंता की कोई बात नहीं है क्योंकि असली दुनिया में वोई ने उसकी जान बचा ली पर यहां आना उसकी लिए कोई अच्छी बात नहीं है क्योंकि उसकी आखों के सामने वुल्फ कुछ बीडियो से लड़ रहा है रहन ने अ इंजान बाशा में कुछ-कुछ लिखा हुआ है अवेडिये को याद है कि ये बाशा एक इंसान नहीं उसे सिखाई थी जिसने उसे फिर से चलना भी सिखाया उनकी बातों के बीच टर्मिनल उसे असली दुनिया में ले आता है वह तो डर ही गई थी क्योंकि रहन के चेरे पर बिजली गिरी थी जिसने उसे बेहोश कर दिया था पर अब चिंता की कोई बात नहीं है जब वो बेहोश था तब टर्मिनल ने उसे जगय का ब्योरा लिया था वे रेन को पहली बार टर्मिनल कुछ काम का लगा मैप के अंदर दो डॉट्स जिसमें से एक पर उनका नया खाकर बेहोश हो जाएगी जिसके बाद विवियन को भी मोड़ खराब हो गया लेकिन लिली अचानक अजीब बेहेव करने लगी वो कूद कर खर के बार जाने लगी जैसे किशी ने उसे वश में कर लिया हो रेन काफी टाइम से डॉट की और बढ़ रहा है टर्मिनल ने कहा कि उन्हें चलते वे रूल्स को फालो करना ही होंगे अगर रूल्स को तोड़ा तो पुलिस तो आ नहीं आने वाली फिर उनकी नजर क्रेश की और पड़ी जो इतना बड़ा है कि अगर ये धरती पर होता तो सारे अख़वारों में इसकी ख़बर जरूर आती पता नहीं उन जो भी होगा जिन्दा होगा रेन ने कहा कि उन्हें दूसरे स्पॉट पर चलना चाहिए पर वो तो पानी के बीच में है उम्मीद है कि उनका साती सुरक्षित हो व्यू पानी के अंदर एरक्राफ रेक डूनने के लिए कूद गई जो पानी के 5000 मीटर नीचे है व्यू कहते कि उसे रेन पानी के अंदर भी इसांस ले सकता है जब एक खतरनाक शाक ने उन पर हमला किया तो व्यू ने ऑक्टूपस का रूप लेकर उसे बगा दिया और फिर वो एक श्रिंप में बदल गई ताकि वो तेजी से अंदर के और बढ़ सके और कुछी देर में उस कारगो क कर सकती क्योंकि व्यू ने इस वक्त एक भी कपड़ा नहीं पहना जो वो कैबिन के अंदर गए तो वा भी उन्हें कोई नहीं दिखा पर टर्मिनल का अंदाज़ा कभी गलत नहीं हो सकता तब ही व्यू को एक अंडा मिलता है जब रेन ने वो रेवन को कॉल किया तो उसने नए साती को देखते ही पैचान लिया उसने बताया कि यहीं अंडा उनका नया साती है जो अभी तक हैच भी नहीं हुआ है तैन को लगा कि अगर उन्हें एक अंडा ही डूनना तो रेवन को पहले ही सब बता देना चाहिए था अब उन्हें वापस कौन लेकर जाएगा उस पर चिला रहा होता है तो रेवन उससे चुप कराने के लिए लॉली पॉप के जगए अपनी स्पेस्शिप उसे गिफ्ट कर देती है उसे यकीन नहीं हो रहा था कि इतनी महँगी चीज उसे कोई गिफ्ट क्यों दे सकता है रेवन ने बताया कि इस शिप के नाम है पाल करना खा जाए आखिरकार वुए भी एक ओवी पॉरस है तो इन दोनों की खूब जमेगी और अब चलने का टाइम आ रहा है टर्मिनल ने अपना काम शुरू कर दिया इस बार कैप्टन का काम रहन करेगा कुछ देर बाद जब वो तीनों घर पहुंचते तो विवेन न लिली को बुरी तरह रस्यों से लपेटा होता है वाईजैक कहता है कि अगर हम ना आए तो तुम एक दूसरे को मारी डालोगी पर लिली की अरकोतों को देखकर विवेन ने ऐसा किया है बहुत से ज़्यादा बे बिखे रहा है उसने सौस के जरिये ही मंत्र लिकर सबको रावन के इस ओफिस में टांस्पोर्ट कर दिया लेकिन इस वक्त तो वो लंच करने में बिजी है रैन ने कहा कि इस बार बात कुछ सीरियस है रैवेन लिली को पकड़ कर उसकी आँखों में देखकर उससे पूस दे और कहा कि ये बिमार नहीं है बलकि इसे अपने पुनरजनम की बाते याद आ रही है लिली जैसी वेरफुल्व एक नई अबिलिटी वाली जाते को जनम देने वाली है बट जागने से पहले उसे रिवर्जन से गुजरना होगा क्योंकि इस वक्त लिली ये खतरनाक बेडिय जिसे रोब पाना मुश्किल है क्योंकि वो खुद को काबू नहीं कर सकती रहन को लगता कि शायद लिली ने कुछ गलत खा लिया है पर विवियन ने तो सारा खाना घर पर ही बनाया था तब ही रैवन बताते कि लिली जैसे वुल्व चांद की रोशनी से कुछ ज़्यादा होती है रैन को याद आगया कि यॉक्सफोर्ड में विवियन की शक्तियों ने चांद को चटगलाल कर दिया था शायद तब ये सब हुआ हो रैवन के अनुसार सबसे पहले लिली की दिमागी आलट ठीक करने के लिए उसे एनेंस्मेंट सेंटर लिजाना होगा रैन ने उसे बताया कि उसके बेऊश होने के बाद वही सबसे ज़्यादा परिशान थी पर इस बात को लिली के मुँपर कैसे कह सकती है रैन जब रैवन को लिली के ठीक होने की खबर देने जाता है तब भी हो नुडल सीखा रही होती है तो रैन ने उसकी सुक्रियाद किया पर शायद उसने दुबारा कर गलती कर दी तो रैवन ने उसे अपने पिछले मिशन की रिपोर्ट देने का काम लगा दिया जब तक वो रिपोर्ट नहीं देता सैलरी तो उसे मिलने वाली नहीं रैवन पूचती कि इतने सारे नहीं महमानों के आने के बाद वो कैसा महसूस कर रहा है तो रैन जवाब देता कि कुछ दिनों से उसे बौस वाली फीलिंग आ रही है आला कि सभी नए साती काफी खुछ दिल और नेक हैं तेवन ने बताया कि अभी लिली का रिमिशन पूरा नहीं हुआ है उसका सिर्फ टेंपरिरी इलाज हुआ है जिसका असर जादा दिर तक न उस शाम वो सभी कैंपिंग के लिए जाते हैं जो शेहर से काफी दूर दराज की इलाके में है लिली फिर से बच्चो जैसी अरकते कर रही है उसे देखकर विवियन ने अपना स्पेशल फॉर्मला निकाली लिया सभी कैंपिंग में काफी मज़दार एक्टिविटिस करते ह ऐसे फिली को छोड़ का क्योंकि उसका द्यान तो सिर्फ खाने में ही है विवियन ने उसके लिए एक रात जाकर फॉर्मल तयार की इसलिए सभी गेरी जपकी ले लेते हैं पर उस रात लिली फिर से चांद के सामने जा वैटी और एक बेड़ी में बदल गई लिली का मूड आज कुछ खराब लग रहा है पर वाई जैक ने पहले ही सब के लिए डिफेंस स्पेल तयार कर दिया और इतने में लिली कुछ जादू कर दे और अपना रूप बदल लेती है पर वो बीड़िया जैसी तो नहीं लग रही टर्मिनल ने बताय कि जिसे वो बीड़िया समझत वो असल में एक साइबरेर हसकी है उसका साइज एक हाती से भी बड़ा हो चुका है रहन की पास आती है उसने उसे चाट कर गीला कर दिया उसने का कि सब कुछ ठीक है गबराने की कोई बात नहीं पर तब लीली उटती और फिर से जोड़ जोड़ से दाड़ने लगती है ले रहन ने वाईजेक के साथ मिलकर उसे रोकने का प्लैन किया पर उनके आत कुछ नहीं आया विवेर ने लीली को अपने जाल में दवोच लिया और रहन ने उससे समझाने की कोशिश की पर अचानक उसका दिया वो चुप चप सो गई और लीली फिर से अपने असली रूप मे उसे बेहुश कर दिया कुछ देर बाद लीली खुद को स्पेस में पाती है उसके हाथों में ताकत और क्लॉज आ चुके हैं जिने देखकर हो काफी एक्साइटिड हो जाती है पर उसकी एक खुशी दो पल की थी क्योंकि इस वक्तों एक त्या खाने में पड़ी सपना पर उनको उनसे कोई शिकायत नहीं है वो उनसे खाने के लिए रिब्स स्ट्यू मांगने लगी उन्होंने का कि तुमने अगर हमारी बात नहीं मानी ते ना तुम्हें खाना मिलेगा नहीं आ जा दी इस पर लिली बढ़क जाती है पर वो लोग उसे फिर से बेवोश कर देत है उसे जवरदस्ती अपने क्लैन का इससा बनाना चाहते है तब ही उन्होंने विवियन के बेजे हुए चमकादर को देख लिया अब उनकी लोकेशन पका एक्सपोज हो जाएगी जब रहन नीन से जागा उसे याद आता है कि कोई धोके से लिली को अपने साथ ले गया है अब सबको समझ आया कि लिली इतनी देर से मिल क्यों नहीं रही और उसने अपना खाना भी पहली बार छोड़ दिया और उसे बचाने के लिए पहले उन्हें निली की लोकेशन का पता लगाना होगा तब ही वहाँ विवियन का नन्ना चमकादर आ जाता है पर वो जादू के असर के कारण कुछ बता नहीं पाता विवियन ने सोचा कि क्यों टर्मिनल की मदद ली जाए ये सुनते टर्मिनल बार आ जाता और उस चमकादर को स्कैन करने की कोशिश करता है उसके बताए सबूतों के आहार पर वो ये तैग करता है कि लिली जरूर किसी स्टील प्लांट में है रेन को याद आया कि नॉर्दन इंडस्ट्रियल सबर्स में कुछ स्टील प्लांट्स है इसलिए बहतर होगा कि वो दो टीम्स बना ले ताकि लिली को डूनना आसान हो जाए रेनर विवियन एक साथ जाएंगे और विवे वाई जैके साथ जाने वाली है पर दुश्म के पास ही हुआ वहां काफी काला दुआ दिखाई पड़ रहा है विवेन समझ गई कि जरूर कोई जादू है उन्हें अंदर जाने के लिए कोई शुरक्षित रास्ता कोजना होगा इतने में वाई जैक और विवे एक इंडस्ट्री का गेट तोड़कर अंदर कुश्या चल अंदर जाने के लिए तैयार हो गया लगता है इस बार तो बदमाज भाई पहले सी जानते थे उसने उन पर हमला किया और उनके सामने से आखड़ा हुआ और देखते ही देखते हो अपना रूप बदल लेता है और विवेन पर तूट पड़ता है कोई रहन की हालत भी नाज जाता है और तेजी से चिलाता है पर वो उसे बचा कर इस बेडियो को भी उसकी आवकात याद दिला देती है वाई जगर वीवे का गेम भी अपूरा हो चुका है जब रहन लीली को लेने के लिए बिल्डिंग में गुसने की कोशिश करता है तो उसे कुछ आवाजे करना चाहिए आखिर इसकी अबिलिटी भी हर बार इंक्रीज होती है तर्मिनल रेन को बचाने के लिए उसे गाइट कर रहा है और तभी अचानक पाइपलाइन टूट जाती है पर रेन छुपकर लीली को डूनने का फैसला करता है क्योंकि इस वक्त सबसे जरूरी काम यही जब उसने लीली को डूंडा तो वो उसे खाना मागने के लिए रोने लगती है पर बाहर जाते वो बेडिया फिर से बाहर आगर कहने लगा कि तुम हमारे साथी को हमसे दूर नहीं कर सकते और इतने में वीवियन आकर उसके बाई युवान को उसके सामने पटक देती है उनने पूछा कि रेंज जैसा आमाद में एक काउंटेस का मालिक कैसे हो सकता है रेंज ने कहा कि वो तो मकान मालिक है जब विवियन ने पूछा कि तुम इस डॉप को अपने साथ क्यों ले जाना चाहते तो वो बाई बोले कि सभी आउटकास अपने साथ की तदात बढ़ा जैसे डीमन हंटर्स पहले सी जानते थे कि सभी आउटकास्टर्स यहां इखटा होने वाले हैं उनने देखती दोनों वुल प्रदर्स उन पर हमला कर देते हैं रेंज ने उनने समझाने की भी कोशिश की पर डीमन हंटर्स की बोली में तो रें तो दिखाई नहीं दे रहा अपने लीडर की आउडर पर उनों ने लगातार फाइरिंग करने शुरू कर दी और जैसे तैसे रें ने अपनी शील्ड से सबकी मदद की इतने में रें के साथी भी मुकाबला के लिए तयार हो जाते हैं हंटर्स एक भी आउटकास्टर्स को बचके नहीं जाने देंगे ल अपनी पूरी ताकत से अपना पहला अटक करने की कोचिश की और अपना दुश्मन को मज़ा चका दिया और लिली और विविएन भी हंटर्स पर बारी पढ़ रही है पर लगता है युवान और उसका बाई इस वक्त मुशिवत में है जब युवान उसके करीब गया तो देर तक ना करते हुए इस बेड़े से सबको खतम करना शुरू करेंगे युवान का बाई चाकर भी अपने बाई को नहीं बचा पाता डीमन अंटर्स ने उसे एक मौका दिया अगर वो अपना प्लैन उसे बता दे तो वो उसके बाई की जान बख्षेंगे उन्होंने यु दीमन अंटर्स अपनी जान बचाने के लिए स्पेल का इस्तेमाल करते हैं पर रहन और उसके साथियों को वहाँ से बाग निकलने के लिए एक मौका मिल जाता है ऐसा लग रहा है कि जैसे डीमन अंटर्स उनकी एक-एक हरकत पर नजर रखे हुए हैं अगर आउटकास्टर् तब युवे और वाईजैक भी वहाँ आ जाते हैं इसी बीच रेन का टर्मिनल भी आलोटा इसे उसने काफी दूर फेक दिया था जब विवन ने विवान की हालत देखी तो उसने का कि वो उसका इलाज कर सकती है पर उसके लिए उसे थोड़ा स्पेस और टाइम चाहिए हो बताता है कि इसे रेन्स की बविश्वानी के अनुसार वो दिन आने वाला है जब आउटकास्टर्स अपनी स्टेंथ को वापस पाएंगे और डीमन अंटर्स की सकती उनके सामने कम होती दिखेगी और इसी दिन की तयारी के लिए सबी वुल्फ के साथ आना चाहते है ताकि वो अपनी क्लैन को और स्ट्रॉंग बना सके पर लिली को शिकायत है कि उन्होंने ये बात उसे क्यों चुपाई उन्होंने सोचा था कि लिली और विवियन पक्की दुश्मन है और एक दूसरे की खून की प्यासी है इसलिए उन्होंने फूट डालने का प्लैन बनाया वानब ठीक है और मदद करके उसे काफी खुशी हुई पर अचानक एक हंटर उड़ता हो और इनकी कान के पास से बुजरता है पर वाईजयक उस हंटर को पकड़कर उसकी चटनी बना देता है और अब उनका लीडर सामने आता है वाईजयक ने कहा कि क्यो ना मामले को बात क करके सुल्टा लिया जाए आखिर वो लीडर है तो उसे समझदारी से काम लेना चाहिए पर उस हंटर की हरकते देखकर नहीं लगता कि वो बात करने के मूड में है जब वाईजयक उसे अपने असली मॉंस्टरस रूप दिखाता है तो हंटर 9-11 होने लगता है पर वो इतनी असानी से काम बचने वाला है इतना मौका देने के बाद भी ना मानने पर वाईजयक ने अपनी बाशा में समझा दिया वीवे ने कहा कि अब सबको यहां से चलना चाहिए क्योंकि रहन को आज की रिपोर्ट भी देनी है पर पहले वीवे जानना चाहते कि सिरेंग की असानी के बारे में वो दो क्या जानते हैं तो उन्होंने का की प्राचीन शक्ते का सोर्स फिर से जागने वाला है और विलुप्त आउटकास्टर की जातिया एक बार फिर से जनम लेने वाली हैं अपनी परतिश्चा और लेगिसी को बनाये रखने के लिए जाते वक्त रेन को वो उसके हवाले कर दें क्योंकि उसे कुछ एक्सपरिमेंट्स करने हैं उसने का कि कुछ सवाल करने के बाद वो हंटर्स को उसे वापस कर देगा फिर वो डीमन हंटर्वां से जाने लगती है पर टर्मिनल रास्ते में है क्योंकि उनकी अलत खराब कर देता है पर य को याद आया कि वोए तो वही लड़की है जिसकी तस्वीरों हमेशा अपने साथ रखा करता था लेकिन वोए की परिशानी उसकी जासुसी करने की आदत है वो जहां भी होती है हो यांग कहीं न कहीं असे प्रकट हो जाता है उसका कहना है कि वो अपनी बेहन को किसी अरकत्रे में नहीं डग सकता अब एक फैमिली के बीच में कौन ही अपनी तांग अड़ाएगा हो याद दिला है कि उसने एक बार वो यांग की जान बचाई थी पर उस दिन के लिए वो उसका सुक्रिया कर चुकी है रेन के पूछने पर वो यांग ने बताया कि उनके फादर एक डी रेन से फिर से मिलेंगे रेन ने वुवे से का कि मैं तुमारे बाई से पहले भी मिल चुका हूँ तब ही होयांग को याद आता है कि वो सब आखिर यॉक्फ़र्ड के किले में एक क्या करने गए थे क्योंकि वो तो बेहोश हो गया था पर वीवेन को नहीं लगता कि उन्ने वीवेन ने उसे यश्वास दिलाए कि वो बाहर कुछ नहीं बताएगा इसके बाद रेन उसे सब कुछ खुल कर बताने लगता है उसने बताया कि वाई जैक से भी वो नहीं मिले थे फिर सब एक एक करके उसे अपना इंट्रोडक्शन देने लगे जब लिली को पता चला कि वो कोई वुल्फ नहीं बलकी खसकी डौग है तो वो जोर उसे रोने लगी फिर अचानक वीवेन ने अपने दाथ लिली की गरदन में जटा दिये हसल में वो ये उसका ब्लड टेस्ट करने का अंदाज है उसने बताया कि लिली की रगों में खसकी का खुन है और फिर से उन का कि आखिर ओयांग जैसे कोई क्यों करेगा तभी वीवेन मुद्दे की बात करने को कहती है जिसके लिए वो दोने यहां आये हैं उन्होंने का कि वो रेन को किराईदारों में से एक को अपने साथ जोड़ना चाते हैं क्योंकि एक इंसान के साथ रहना उन्हें कतरे में ड लोग तो रेन को रोशनी तक नहीं दे सकते तो इस तरह इस सीजन यहीं पर कतम होता है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए